Hello friends, welcome to my YouTube channel SST study point. दोस्तों, हम Political Science का fourth chapter United Nation and it's Organisation के बारे में पढ़ रहे हैं। दोस्तों, इस चैप्टर पर मैंने फर्स्ट वीडियो बना दिया है जिसमें हमने UNO और UNO के जो सिक्स ऑर्गन्स थे उसके बारे में पढ़ा था। अगर आपने अब तक वीडियो नहीं देखी है तो प्लीज़ देख लें, काफ़ी आसान शब्दों में है, डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक आपको मिल जाएगा। आज हम सुरक्षा परिषद के बारे में पढ़ेंगे, यूनाइटेड नेशन security council के बारे में। दोस्तों, इसे पढ़ाने से पहले मैं आपको बता दूं एक ज़रूरी बात कि अगर आपने अब तक हमारा channel SST study point subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी सब्सक्राइब करें, क्योंकि इस चैनल पर आपको सभी क्वेश्चन पेपर मिलेंगे, मिड टर्म फाइनल टर्म के क्वेश्चन पेपर जो लास्ट ईयर में हुए हैं वो सभी क्वेश्चन पेपर मिलेंगे, सोल्व क्वेश्चन पेपर भी मिलेंगे और सभी चैप्टर के नोट्स भी मिलेंगे। तो प्लीज़ जल्दी से आप सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, आज का टॉपिक है हमारा सुरक्षा परिषद यानी United Nation security council UNSC। तो एससी का मतलब तो हो गया security council, इसका मतलब हो गया सुरक्षा परिषद। इसके आगे यूएन क्यों लगा हुआ है? यूएन इसलिए लगा है क्योंकि ये जो है सुरक्षा परिषद किसका अंग है? यूनाइटेड नेशन का, संयुक्त राष्ट्र संघ का ये अंग है और काफ़ी महत्वपूर्ण अंग है और एग्जाम में भी काफ़ी पूछे जाते हैं। तो जब हम ऑर्गन्स पढ़ रहे थे यूनाइटेड नेशन का तब इसको हमने थोड़ा सा पढ़ा था, लेकिन आज थोड़ा इसे हम डिटेल में पढ़ेंगे, इसके बारे में पढ़ेंगे और इसके कार्य भी पढ़ेंगे। तो सबसे पहले देखिए सुरक्षा परिषद है क्या। संयुक्त राष्ट्र संघ के छह महत्वपूर्ण अंगों में से एक संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद है, जिसकी स्थापना दूसरे विश्व युद्ध के बाद 1945 में की गई थी। तो देखिए सुरक्षा परिषद की स्थापना जो है कब किया गया था? UNO के साथ ही किया गया था 1945 में ही, और ये जो है सबसे महत्वपूर्ण अंग है संयुक्त राष्ट्र संघ का। इसके बाद देखिए सुरक्षा परिषद का उद्देश्य क्या है, महत्वपूर्ण उद्देश्य एक नंबर में पूछा जाए तो ये लिखना है आपको, विश्व में शांति एवं सुरक्षा को बनाए रखना इसका जो है प्रमुख उद्देश्य है, प्रमुख लक्ष्य है। अगर आपसे ये पूछा जाए संयुक्त राष्ट्र संघ का एक प्रमुख उद्देश्य लिखे तो उसमें भी यही लिखना है कि विश्व में शांति एवं व्यवस्था को बनाए रखना संयुक्त राष्ट्र संघ का जो है महत्वपूर्ण उद्देश्य है। ओके, इसके बाद देखिए सुरक्षा परिषद का जो है पहला बैठक कब हुआ था, पहली बार इसकी बैठक कब हुई थी? इसकी पहली बैठक जो हुई थी 17 जनवरी 1946 को हुई थी। ओके, तो ये सब याद रखना है, एक एक नंबर में यही सब पूछे जाते हैं। इसके बाद देखिए संयुक्त राष्ट्र संघ के सदस्य देश कितने हैं। हम जब ऑर्गन्स पढ़ रहे थे तो हमने उसमें पढ़ा था कि इसके कितने सदस्य हैं, लेकिन अब दोबारा देख लीजिए इसके जो कुल सदस्य कितने हैं, 15 सदस्य होते हैं। सो किसमें? सुरक्षा परिषद में कुल 15 सदस्य होते हैं, जिनमें से 5 जो है क्या होते हैं, परमानेंट होते हैं, स्थायी सदस्य, जिन्हें पी फाइव कंट्रीज भी कहा जाता है। और 10 सदस्य जो होते हैं अस्थायी सदस्य होते हैं, नॉन परमानेंट। ठीक है, अस्थायी सदस्य 10 होते हैं और परमानेंट सदस्य 5 होते हैं।
अस्थायी सदस्य का जो कार्यकाल होता है वो दो साल के लिए होता है। दो साल बाद जो है नए देश फिर अस्थायी बनते हैं। दो साल बाद ये जो अस्थायी सदस्य हैं ये बदलते रहते हैं, ठीक है। और परमानेंट सदस्य जो है जब से UNO की स्थापना हुई थी तब से बने हुए हैं ये, क्योंकि ये परमानेंट है, ठीक है। इसके बाद देखिए परमानेंट सदस्य जो है कौन कौन से हैं। पांच स्थायी सदस्य हैं, ये तो पता है आपको। अब देखिए कौन कौन से हैं। ब्रिटेन है, फ्रांस है, अमेरिका, रूस और चीन। ये पांचों जो है परमानेंट सदस्य है और इनको जो है वीटो पावर प्राप्त है। वीटो पावर मैंने बता दिया था आपको, अगर आपको नहीं पता है तो फर्स्ट वीडियो में आप देख सकते हैं कि इनको वीटो पावर प्राप्त है। अगर सुरक्षा परिषद अगर कोई भी मत रखती है तो कोई भी अगर विचार रखती है और वो विचार अगर इनको कोई नीति अगर इनको सब, इनको जो है पसंद नहीं आई तो ये जो है वीटो लगा देते हैं और वो जो नीति जो है या कानून जो है लागू होने से रुक जाता है। तो ये जो है वीटो पावर है। तो इन परमानेंट कंट्रीज़ को जो है वीटो पावर प्राप्त है और ये पांच कंट्रीज़ हैं, तो इनको ना, इनके नाम जो है याद कर लें, एक नंबर में पूछे जाते हैं ये सब। फिल इन द ब्लैंक्स भी आ जाता है एक नंबर में इनमें से कभी कभी, ठीक है। तो ये जो था सुरक्षा परिषद की जो है बेसिक जानकारी थी। अब देखिए इसका जो है सुरक्षा परिषद को जो है कार्य क्या है, क्या क्या कार्य हैं इसके, महत्वपूर्ण कार्य हैं काफ़ी। पाँच या चार या छः नंबर में क्वेश्चन बनते हैं इसके। तो सुरक्षा परिषद जो है संयुक्त राष्ट्र संघ का केंद्र बिंदु कहा जाता है। संयुक्त राष्ट्र संघ का क्या कहा जाता है? केंद्र बिंदु कहा जाता है। और इसके जो है निम्नलिखित कार्य हैं। तो पहला कार्य देखिए इसका क्या है, यह अंतर्राष्ट्रीय शांति व सुरक्षा को बनाए रखती है। विश्व में क्या करते हैं, शांति एवं सुरक्षा को बनाए रखना जो है इसका महत्वपूर्ण कार्य है, ठीक है, पहला कार्य इसका। और दूसरा कार्य देखिए क्या है, यह विभिन्न देशों के मध्य विवादों की जांच पड़ताल कर सकती है तथा उनका शांतिपूर्ण समाधान करने का प्रयत्न करती है। अगर मान लो किसी देश के बीच, किसी दो या दो से अधिक देशों के बीच अगर विवाद चल रहा है तो उसको क्या करती है, यह शांतिपूर्ण ढंग से सुलझाने का प्रयास करती है, बातचीत द्वारा सुलझाने का प्रयास करती है ताकि वो जो विवाद है युद्ध में ना बदल जाए। ओके, इसके बाद देखिए इसका तीसरा कार्य क्या है, अगर कोई देश किसी अन्य देश पर आक्रमण आक्रमण करता है तो सुरक्षा परिषद उस देश के विरुद्ध विभिन्न प्रकार के प्रतिबंध लगा सकती है, जैसे राजनयिक संबंध तोड़ना तथा सामूहिक कार्रवाई करना। ठीक है, अगर कोई देश किसी अन्य देश पर आक्रमण कर देता है तो सुरक्षा परिषद जो है उसके खिलाफ जो है कठोर नीति अपना सकती है, उसके साथ जो है सारे संबंध तोड़ सकती है और उसके खिलाफ जो है सामूहिक कार्रवाई कर सकती है। ठीक है, तो ये सब काम जो कौन करता है, सुरक्षा परिषद कर सकता है, ये सब अधिकार प्राप्त है उसे। इसका अगला कार्य है, सुरक्षा परिषद महासचिव को नामजद करती है। नामजद मतलब मनोनीत करती है, महासचिव का जो है निर्वाचन करती है, महासचिव को चुनती है। ओके, तो महासचिव मैंने बताया था, पहले महासचिव कौन थे हमारे? ट्राइगवे ली थे जो नॉर्वे से थे, और वर्तमान महासचिव जो है एंटोनियो गुटेरेस हैं जो पुर्तगाल से हैं। तो ये इन दोनों नामों को याद रखना, और साथ ही ये भी याद रखना कि महासचिव का जो है चुनाव कौन करता है, तो कौन करता है इसका चुनाव? सुरक्षा परिषद। ठीक है, सुरक्षा परिषद संयुक्त राष्ट्र संघ की सदस्यता के सभी प्रार्थना पत्रों को स्वीकृति प्रदान करती है। तो UNO में देखिए कोई भी देश शामिल होने के लिए अगर एप्लीकेशन लाता है तो उसे स्वीकार कौन करता है, स्वीकृति कौन प्रदान करता है? सुरक्षा परिषद ही करता है। तो ये भी जो है एक इसका महत्वपूर्ण कार्य है, काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, तो इसको आप अच्छे से याद कर लें। तो ये सब जो था सुरक्षा परिषद के महत्वपूर्ण कार्य थे, इन कार्यों को आप अच्छे से याद करें, बड़े क्वेश्चन में पूछे जाते हैं। सुरक्षा परिषद पर जो अगला क्वेश्चन बनता है वो देखिए इस पर बनता है, सुरक्षा परिषद की नई सदस्यता के लिए मानदंड कौन-कौन से हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये, चार नंबर में काफ़ी बार पूछा गया है ये। ठीक है, तो मानदंड यानी देखिए अगर सुरक्षा परिषद में कोई भी देश, नया देश अगर शामिल होना चाहता है तो उस देश के पास जो है कुछ विशेषताएं होनी चाहिए। तो देखिए कौन-कौन सी विशेषताएं होनी चाहिए उसके पास। सबसे पहला जो है बड़ी आर्थिक शक्ति होना चाहिए, वह देश जो है आर्थिक रूप से शक्तिशाली होना चाहिए। ठीक है, इसके बाद देखिए उस देश की बड़ी सैन्य शक्ति होनी चाहिए, सैन्य शक्ति रूप से, सैन्य शक्ति में भी वो देश मजबूत होना चाहिए, तभी शामिल हो पाएगा, सुरक्षा परिषद का मेंबर बन पाएगा। इसके बाद देखिए तीसरा है संयुक्त राष्ट्र संघ के बजट में ऐसे देश का जो है अधिक योगदान होना चाहिए। जो देश शामिल हो रहा है उसने संयुक्त राष्ट्र संघ के बजट में बढ़ चढ़कर भाग लिया हो। उसके बाद देखिए चौथा जो है मानदंड वो क्या है, चौथी विशेषता क्या होनी चाहिए, अधिक जनसंख्या वाला राष्ट्र होना चाहिए, वो देश जो है अधिक जनसंख्या वाला देश होना चाहिए। इसके बाद नया सदस्य देश ऐसा हो जो लोकतंत्र और मानवाधिकारों का सम्मान करता हो। नया सदस्य देश ऐसा हो जो लोकतांत्रिक हो, लोकतंत्र का समर्थन करता हो और मानवाधिकारों का क्या करता हो, सम्मान करता हो, ना कि उसका उल्लंघन करता हो। ठीक है, इसके बाद देखिए इसकी जो छठा शर्त है क्या है, वह देश अपने भूगोल, अर्थव्यवस्था और संस्कृति के क्षेत्र में विश्व की विविधता का प्रतिनिधित्व करने वाला होना चाहिए। वह देश जो है जो शामिल होना चाहता है वो विविधताओं से परिपूर्ण हो। ठीक है, तो ये सब जो था अगर सुरक्षा परिषद में कोई शामिल होना चाहता है देश, उन उसके पास जो है ये सब योग्यता होना चाहिए, तभी सुरक्षा परिषद का मेंबर बन सक बन सकता है। ओके, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ये पूछा गया है चार नंबर में या छः नंबर में, काफ़ी बार मैंने क्वेश्चन पेपर में देखा है पूछा गया है, तो इसको अच्छे से याद कर लें, ज़्यादा डिफिकल्ट भी नहीं है, बहुत आसान है ये।
बदलते परिवेश में सुरक्षा परिषद में सुधारों की आवश्यकता क्यों है? देखिए, कुछ विचारक जो मानते हैं कि सुरक्षा परिषद में जो है बदलते समय के अनुसार जो है इसमें भी परिवार परिवर्तन करना चाहिए, क्योंकि इसकी स्थापना जो है काफ़ी साल पहले 1945 में हुई थी, जब जो है विश्व दो गुटों में बटा हुआ था, रूस और अमेरिका जो थे विश्व के सुपर पावर थे। लेकिन वर्तमान समय जो है विश्व जो है मल्टीपोलर वर्ल्ड बन चुका है, तो इसलिए सुरक्षा परिषद में परिवर्तन करना ज़रूरी है। क्यों करना ज़रूरी है? देखिए, सुरक्षा परिषद अब राजनीतिक वास्तविकताओं का प्रतिनिधित्व नहीं करती, राजनीतिक वास्तविकताओं का जो है प्रतिनिधित्व नहीं करती, इसलिए जो है इसमें परिवर्तन करना बहुत ज़रूरी है। इसके बाद देखिए दूसरा, सुरक्षा परिषद में बराबर का प्रतिनिधित्व नहीं है। अब देखिए इसमें जो है देशों को बराबर का प्रतिनिधित्व प्राप्त नहीं है। जैसे देखिए सुरक्षा परिषद में जो है पंद्रह देश हैं, जिनमें से पाँच जो है परमानेंट सदस्य हैं, पाँच जो है पी फाइव कंट्रीज है जिनको वीटो पावर्स प्राप्त है और वो जो है काफ़ी शक्तिशाली है नॉन परमानेंट कंट्रीज से। ठीक है, तो जो है बराबर का प्रतिनिधित्व नहीं मिला हुआ है, तो इसमें भी जो है सुधार करना ज़रूरी है। इसके बाद देखिए थर्ड क्या सुधार करना है। तीसरा जो है इसके निर्णयों पर पश्चिमी मूल्यों और हितों की छाप होती है और इन निर्णयों पर कुछ देशों का दबदबा होता है। अब देखिए सुरक्षा परिषद जो है निर्णय लेता है, उस पर जो है पश्चिमी जो देश होते हैं, वेस्टर्न वेस्टर्न कंट्रीज़ जो होते हैं, उनका जो है अधिक दबदबा रहता है, जिसके कारण जो है निष्पक्ष जो है निर्णय लेने में असफल रही है सुरक्षा परिषद। जहाँ तक है इसमें जो है अमेरिका का ही ज़्यादातर दबदबा देखने को मिलता है, क्योंकि सबसे ज़्यादा इन्वेस्ट भी वही करता है UNO पर, तो इसीलिए उसका दबदबा देख देखने को मिलता है, जिसके कारण जो है ये सही से निर्णय, निष्पक्ष निर्णय नहीं ले पाती है, तो इसमें भी जो है सुधार करने की ज़रूरत है। ठीक है, तो ये सब जो है सुरक्षा परिषद में बदलते समय के अनुसार जो है सुधार करना इस पर ज़रूरी है। तो दो नंबर चार नंबर में ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अब देखिए हमारा जो एक मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक जो आता है या यूँ कह लें क्वेश्चन जो बनता है वो इस पर बनता है कि संयुक्त राष्ट्र संघ की प्रक्रिया व ढांचे यानी स्ट्रक्चर में जो हमें है क्या क्या बदलाव करने चाहिए, हमें इसे शक्तिशाली बनाने के लिए, UNO को शक्तिशाली बनाने के लिए इसके प्रक्रिया व ढांचे में क्या सुधार करने चाहिए। तो पहला देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये, तो इसको जो है अच्छे से याद करें, छः नंबर का क्वेश्चन बनता है ये। पहला जो है सुरक्षा परिषद की सदस्य संख्या बढ़ाई जाए। पहला सुधार क्या करना चाहिए, जो सुरक्षा परिषद है security council, उसके जो है सदस्य संख्या बढ़ाई जाए। सुधारों की मांग करने वाले सदस्य देश सुरक्षा परिषद के सदस्यों के संख्या बढ़ाकर इसे अधिक लोकतांत्रिक बनाने की मांग कर रहे हैं, विशेषकर स्थायी सदस्यों की स्थायी सदस्यों की संख्या में बढ़ोतरी करना चाहते हैं। देखिए जो देश सुरक्षा परिषद में सुधार करना चाहते हैं, इसमें जो UNO में सुधार करना चाहते हैं, वो क्या कह रहे हैं कि जो security council में जो पंद्रह सदस्य देश हैं उनको बढ़ाकर बढ़ाना चाहिए, संख्या बढ़ानी चाहिए, देशों की संख्या बढ़ानी चाहिए। विशेष रूप से जो परमानेंट कंट्रीज़ हैं, स्थायी सदस्य हैं, पांच स्थायी सदस्य हैं ना, उनमें बढ़ोतरी करनी चाहिए, तभी ये अधिक लोकतांत्रिक बन सकता है। ठीक है, इसके बाद देखिए दूसरा सुधार क्या करना चाहिए, वीटो पावर को जो है समाप्त कर देना चाहिए। वीटो पावर क्या करना चाहिए, समाप्त कर देना चाहिए। सुरक्षा परिषद की कार्यप्रणाली को व्यवस्थित एवं लोकतांत्रिक बनाने के लिए या तो वीटो शक्ति को समाप्त कर देना चाहिए या फिर इसे सीमित कर देना चाहिए। देखिए वीटो पावर जो है एक तरह से देशों में भेदभाव भी उत्पन्न करता है, क्योंकि एक तरफ जो है कुछ देश शक्तिशाली हो जाते हैं और एक तरफ जो है कुछ दे, देशों की जो है कम सुनी जाती है। तो हमेशा जो है सुरक्षा परिषद में जो है UNO में जो है परमानेंट कंट्रीज़ का ही जिनको वीटो पावर प्राप्त है उन्हीं का दबदबा देखने को मिलता है। तो इसीलिए वीटो पावर को सीमित करना चाहिए या इसे समाप्त कर देना चाहिए। ओके, थर्ड जो है, तीसरा जो सुधार क्या करना चाहिए, समान सदस्यता। सुरक्षा परिषद में अस्थायी सदस्यों की धारणा को समाप्त करके सबका, सबको जो है समान स्तर की सदस्यता प्रदान करनी चाहिए। देखिए जो अस्थायी सदस्य हैं सुरक्षा परिषद में दस अस्थायी सदस्य हैं, उनको भी जो है स्थायी सदस्य बना देना चाहिए। मतलब सबको जो है समान सदस्यता का दर्जा देना चाहिए। जैसे पाँच सदस्य देश हैं स्थायी सदस्य और दस अस्थायी सदस्य हैं, तो इन दोनों में जो है असमानता बनी रहती है। ठीक है, जो पांच स्थायी सदस्य हैं उनका दबदबा हमेशा देखने को मिलता है। तो सदस्यता के मामले में समानता स्थापित करना भी बहुत ज़रूरी है। इसके बाद देखिए संयुक्त राष्ट्र संघ का जो है अपनी एक स्थायी सेना होनी चाहिए। संयुक्त राष्ट्र संघ को अधिक शक्तिशाली एवं प्रभावशाली बनाने के लिए इसकी एक स्थायी सेना होनी चाहिए। संयुक्त राष्ट्र संघ को जो है क्या करना चाहिए, अपनी एक स्थायी सेना बना लेनी चाहिए। पांचवा देखिए, विकास और मानवीय भलाई के कार्यों तक सीमित रहना चाहिए। संयुक्त राष्ट्र संघ को विकास और मानवीय भलाई के कार्यों जैसे स्वास्थ्य, शिक्षा, पर्यावरण आदि कार्यों तक सीमित रहना चाहिए। संयुक्त राष्ट्र संघ को जो है सामाजिक कार्य अधिक करने चाहिए, मानव कल्याण से संबंधित जो कार्य हैं अधिक करने चाहिए बजाय राजनीतिक कार्यों के। ठीक है, जिससे क्या होगा, संयुक्त राष्ट्र संघ जो है अधिक शक्तिशाली बनेगा, अधिक कल्याणकारी कार्य करेगा तो अधिक जो है इसका विस्तार होगा, अधिक लोकतांत्रिक बनेगा। इसके बाद छठा सुधार देखिए हमें क्या करना चाहिए। छठा सुधार जो है सामाजिक और आर्थिक कार्य सुरक्षा परिषद को दिए जाने चाहिए। ठीक है, कई विचारक कहते हैं कि सुरक्षा परिषद को केवल राजनीतिक कार्य ही दिए जाते हैं, जिससे इसके सदस्यों में सदैव मतभेद उत्पन्न होते हैं, होते रहते हैं। अतः इनमें सहयोग उत्पन्न करने के लिए सुरक्षा परिषद को कुछ सामाजिक और आर्थिक कार्य भी दिए जाने चाहिए। अब देखिए, सुरक्षा परिषद जो है केवल जो विवादों को ही सुलझाने में लगा रहता है, ठीक है ना, विश्व में शांति व्यवस्था को बनाए रखने में, रखने का ही जो है काम तक सीमित रखा जाता है, लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए। इसको जो है सामाजिक और आर्थिक कार्य भी दिए जाने चाहिए ताकि जो है इसके कार्यों में अधिक विस्तार हो और इसका जो है विकास हो सके। ठीक, तो ये जो था संयुक्त राष्ट्र संघ के ढांचे में हम क्या सुधार कर सकते हैं, इसे जो है अधिक प्रभावशाली बनाने के लिए हम क्या कर सकते हैं, ठीक है, ये हमारा टॉपिक था और ये काफ़ी इम्पोर्टेंट है, तो इसको आप अच्छे से याद कर लें। अब अगला जो आता है हमारा आ, इंडिया पर आता है कि संयुक्त राष्ट्र संघ में भारत की क्या भूमिका है, भारत का क्या योगदान रहा है संयुक्त राष्ट्र संघ में। तो पहला देखिए, भारत और संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना। ठीक है, भारत ने संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना के लिए सैन फ्रांसिस्को सम्मेलन में भाग लिया और चार्टर पर हस्ताक्षर करके वह संयुक्त राष्ट्र संघ का प्रारंभिक सदस्य देश बन गया। भारत ने इस बात पर जोर दिया कि युद्ध को रोकने के लिए आर्थिक और सामाजिक न्याय का महत्व सर्वाधिक होना चाहिए। भारत जो है क्या रहा, इसका क्या योगदान रहा, ये जो है प्रारंभिक देश बन गया। कब शामिल हुआ था भारत? चौबीस तीस अक्टूबर, सॉरी चौबीस नहीं, तीस अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस को भारत जो है शामिल हो गया था संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना के छः दिन बाद ही, ठीक है, इसका सदस्य बन गया था। तो भारत जो है युद्ध को रोकने के लिए, विश्व में शांति स्थापित करने के लिए क्या सजेशन देता है कि आर्थिक और सामाजिक न्याय का महत्व सर्वाधिक होना चाहिए, ठीक है, सामाजिक न्याय पर अधिक बल देना चाहिए। इसके बाद देखिए दूसरा जो है संयुक्त राष्ट्र संयुक्त राष्ट्र की सदस्यता बढ़ाने में भारत की भूमिका। भारत जो, भारत की सदा ही यह नीति रही है कि विश्व शांति को बनाए रखने के लिए और संयुक्त राष्ट्र संघ की सफलता के लिए संसार के सभी देशों को संयुक्त राष्ट्र संघ के सिद्धांतों एवं उद्देश्यों में विश्वास रखते हैं सदस्य बनना चाहिए। अब देखिए भारत क्या कहता है, भारत कहता है कि अगर संयुक्त राष्ट्र संघ को और अधिक प्रभावशाली और मजबूत बनाना है, इसका अधिक विस्तार करना है, तो संयुक्त राष्ट्र संघ के सिद्धांतों में जो भी विश्वास करते हैं, ठीक है ना, उन सबको जो है संयुक्त राष्ट्र संघ का सदस्य बना देना चाहिए, जिससे क्या होगा, विश्व में शांति स्थापित करने में क्या होगा, आसान होगा, सहायता मिलेगा। ठीक है, संयुक्त राष्ट्र संघ में तीसरा योगदान देखिए भारत का, निशस्त्रीकरण के प्रयासों में भारत का सहयोग। निशस्त्रीकरण देखिए होता क्या है, निशस्त्रीकरण जो खतरनाक हथियार होते हैं उनका जो है प्रयोग बहुत कम से कम करना या बिल्कुल भी ना करना, बिल्कुल भी ना करना क्या होता है, निशस्त्रीकरण होता है। तो भारत की नीति यही रही है कि निशस्त्रीकरण के द्वारा ही विश्व शांति को बनाए रखा जा सकता है और अणुशक्ति का प्रयोग केवल मानव कल्याण के लिए होना चाहिए। भारत पूर्ण निशस्त्रीकरण के पक्ष में है और उस, उसने संयुक्त राष्ट्र के निशस्त्रीकरण संबंधी प्रयासों का हमेशा समर्थन किया है। तो भारत जो है निशस्त्रीकरण का जो है हमेशा समर्थन करता है और संयुक्त राष्ट्र संघ को भी कहता है कि निशस्त्रीकरण पर जो है कानून बनाने चाहिए, ठीक है, ताकि क्या हो, विश्व में शांति स्थापित किया जाए। अब देखिए जो हथियारों का जो है प्रयोग कम से कम होगा तो क्या होगा, विश्व में शांति स्थापित होगा। तो इसीलिए भारत जो है हमेशा इसका निशस्त्रीकरण का समर्थन किया है और संयुक्त राष्ट्र संघ ने जितने भी निशस्त्रीकरण को लेकर नीतियाँ बनाई है उन सब में हमेशा ये क्या हुआ है, शामिल हुआ है, उस उनका जो है समर्थन किया है। ठीक, चौथा योगदान देखिए भारत का, रंग भेद के विरुद्ध संघर्ष। भारत ने रंग भेद की नीति को विश्व शांति के लिए खतरा माना है। भारत ने संयुक्त राष्ट्र संघ की महासभा में कई बार रंग भेद की नीति के विरुद्ध आवाज़ उठाई है। अब देखिए भारत जो है रंग भेद का हमेशा जो है विरोध करता है और ये जो है ये रंग भेद जो था भारत में भी कई सालों से विद्यमान था, ठीक है। तो भारत जो है इसका हमेशा विरोध करता रहा है और उसका मानना यही है कि रंग भेद के कारण क्या होता है, विश्व में शांति जो है भंग होता है, शांति के लिए खतरा है ये रंग भेद और भेदभाव भी उत्पन्न करता है। तो इसीलिए जो है भारत ने रंग भेद को समाप्त करने के लिए महासभा में हमेशा आवाज़ उठाई है, ठीक है। तो ये भी जो है एक बड़ा योगदान है भारत का संयुक्त राष्ट्र संघ में। इसके बाद देखिए उपनिवेशवाद का विरोध, ठीक है। भारत, भारत उपनिवेशवाद का सदा ही विरोधी रहा है और भारत ने संयुक्त राष्ट्र संघ में उपनिवेशवाद के विरुद्ध आवाज़, आवाज़ बुलंद की है। संयुक्त राष्ट्र संघ ने जिन उपनिवेश, उपनिवेशों को स्व-, स्वतंत्रता दिलाने का प्रयत्न किया है, भारत ने इसका समर्थन किया है। अब देखिए भारत भी जो है एक टाइम उपनिवेश रह चुका है, ब्रिटेन का उपनिवेश रह चुका है। तो भारत जो है हमेशा उपनिवेश, जो भी देश उपनिवेश है या फिर जो भी औपनिवेशिक बना रखा है किसी देश को, तो उसका हमेशा विरोध करता है ये। और संयुक्त राष्ट्र संघ ने जितने भी देशों को उपनिवेश जो देश थे उन्हें स्वतंत्रता दिलाने में क्या किया है, महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है, उसका जो है दिल से समर्थन किया है इंडिया ने और उपनिवेशवाद के खिलाफ जो है महासभा में आवाज़ भी उठाई है। तो ये भी एक बड़ा योगदान है संयुक्त राष्ट्र संघ में भारत का।
अगला पॉइंट देखिए, गुटनिरपेक्ष आंदोलन। भारत गुटनिरपेक्ष आंदोलन का संस्थापक है और इस आंदोलन ने शीत युद्ध शीत युद्ध को कम किया और संयुक्त राष्ट्र को पूरी तरह दो गुटों में विभक्त होने से बचाया है। भारत देखिए ये जो है गुटनिरपेक्ष आंदोलन जो है इसका जो है संस्थापक देश रहा है और ये ये जो शीत युद्ध था 1945 से 1990 तक जो चला था अमेरिका और रूस के बीच में लगभग 45 सालों तक, तो इस शीत युद्ध को कम करने में भी भारत की महत्वपूर्ण भूमिका रही है, गुटनिरपेक्ष आंदोलन की महत्वपूर्ण भूमिका रही है। और संयुक्त राष्ट्र संघ को विभाजित होने से भी इसने जो है बचाया है, दो गुटों में बंटने से भी। विश्व जो था दो गुटों में बटा हुआ था, तो संयुक्त राष्ट्र संघ को दो गुटों में बचने से पूरी तरह से बचाने में भारत का जो है महत्वपूर्ण योगदान रहा है। तो ये भी एक जो है महत्वपूर्ण योगदान है भारत का, ठीक है ना, इम्पोर्टेंट पॉइंट है ये भी। इसके बाद देखिए अगला आप जो आप एक ये भी पॉइंट जोड़ सकते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय शांति तथा सुरक्षा की दृष्टि से भारत का योगदान, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय शांति स्थापित करने में और सुरक्षा स्था सुरक्षा स्थापित करने में भी भारत का जो है महत्वपूर्ण योगदान रहा है विश्व स्तर पर। संयुक्त राष्ट्र संघ ने जितने भी नीतियाँ बनाई है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर शांति स्थापित करने के लिए या सुरक्षा स्थापित करने के लिए, उन सब में जो है भारत ने बढ़ चढ़ कर भाग लिया है। तो ये सब जो है काफ़ी योगदान रहा है भारत का संयुक्त राष्ट्र संघ में, संयुक्त राष्ट्र संघ के नीतियों में। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि भारत का जो है संयुक्त राष्ट्र संघ में क्या योगदान रहा है, वर्णन करें। तो ये छः सात पॉइंट आप याद कर लें, छः नंबर में पूछा जाता है ये भी क्वेश्चन। ओके, अब अगला टॉपिक आता है भारत की सुरक्षा परिषद में स्थायी सदस्यता को लेकर कि भारत जो है स्थायी सदस्य के लिए लायक है या नहीं है। इस पर एक अलग क्वेश्चन भी बनता है कि अगर आप भारत के नागरिक हैं तो भारत को सुरक्षा परिषद में स्थायी सदस्य दिलाने के लिए क्या-क्या जो है दावेदार या क्या-क्या मानदंड बता सकते हैं। एक तो इस तरह का क्वेश्चन आता है और एक जो मैंने बताया अभी उस तरह का क्वेश्चन आता है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये भी, ठीक है, बड़े क्वेश्चन में आता है। तो ये जो है देखिए क्या है कि सुरक्षा परिषद में स्थायी सदस्य की दावेदारी के पक्ष में, पक्ष में भी हमें बताना है और विपक्ष में भी तर्क देना है कि भारत को जो है सुरक्षा परिषद का स्थायी सदस्य क्यों बनाना चाहिए, तो पक्ष में आ जाएगा। और सुरक्षा परिषद के स्थायी सदस्यता प्राप्त करने में भारत के रास्ते में क्या-क्या कठिनाइयाँ हैं वो विपक्ष में आ जाएगा। सुरक्षा परिषद का स्थायी सदस्य क्यों बन नहीं पा रहा है भारत, तो ये जो है विपक्ष में आ जाएगा। तो पहले देखिए स्थायी सदस्य के पक्ष में हम देखते हैं। पहला देखिए पक्ष वाला, भारत विश्व में सबसे अधिक जनसंख्या वाला देश है। जो सुरक्षा परिषद के लिए जो शामिल होने के लिए जो मानदंड थे उसमें ये भी था ना कि जनसंख्या के दृष्टि से बड़ा देश होना चाहिए। तो पहला तो सही हो गया कि भारत जो है जनसंख्या वाला दूसरा सबसे बड़ा देश है। ओके, अब इसके बाद देखिए दूसरा क्या, भारत विश्व का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश है। ये लोकतंत्र का भी समर्थन है, इसलिए भारत को जो है सुरक्षा परिषद का स्थायी सदस्य बना देना चाहिए। इसके बाद तीसरा देखिए, तीसरा जो भारत की विशेषता है, भारत ने संयुक्त राष्ट्र संघ की कई महत्वपूर्ण गतिविधियों में बढ़ चढ़ कर भाग लिया है। इसने राष्ट्र संघ के कई शांति प्रयासों में भाग लिया है। तो देखिए, भारत ने जो है संयुक्त राष्ट्र संघ में भी, संयुक्त राष्ट्र संघ की नीतियों में बढ़ चढ़ कर भाग लिया, इसीलिए भारत को सुरक्षा परिषद का स्थायी सदस्य बना देना चाहिए। चौथा देखिए पक्ष में तर्क, भारत अंतर्राष्ट्रीय क्षेत्र में एक महत्वपूर्ण आर्थिक शक्ति के रूप में उभर रहा है। तो भारत जो है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो है एक मतलब शक्तिशाली देश के रूप में, आर्थिक शक्ति के रूप में उभर रहा है। तो इसलिए जो है भारत को सुरक्षा परिषद का स्थायी सदस्य बना देना चाहिए। पांचवा देखिए, भारत सैन्य क्षेत्र में भी उभर कर सामने आया, सैन्य शक्ति भी भारत की जो है बेजोड़ है। तो ये भी एक मतलब मानदंड है सुरक्षा परिषद का स्थायी सदस्य बनने के लिए जो है ये भी एक सही पॉइंट है। इसके बाद छठा देखिए, भारत ने संयुक्त राष्ट्र संघ के बजट में नियमित रूप से अपना योगदान दिया है। ये भारत ने जो है संयुक्त राष्ट्र संघ के बजट में बढ़ चढ़ कर भाग लिया है, तो इसीलिए जो है भारत को संयुक्त ये जो सुरक्षा परिषद है उसका जो है स्थायी सदस्य बना देना चाहिए। तो ये सब जो है विशेषताएं तो हैं भारत में सुरक्षा परिषद का स्थायी सदस्य बनने के लिए, लेकिन अभी स्थायी सदस्य बन नहीं पाया है। तो क्यों नहीं बन पाया है, देखिए इसके विपक्ष में तर्क देखिए क्यों नहीं बन पाया है सुरक्षा परिषद का स्थायी सदस्य अब तक विशेषताएं होने के बावजूद भी। तो देखिए पहला जो है, भारत परमाणु हथियारों वाला देश है और पाकिस्तान के साथ अच्छे संबंध भी नहीं है, तो इसके कारण क्या होता है, वह स्थायी सदस्य के रूप में प्रभावी नहीं हो सकता है। अब देखिए ये तो एक, एक तो ये परमाणु वाला देश है, परमाणु है इसके दूस, दूसरे बात की ये विवाद चलते रहते हैं पाकिस्तान के साथ, ठीक है। तो इसके कारण क्या है, इसे स्थायी सदस्य नहीं मिल पा रहा है। तो ये जो है स्थायी सदस्य में जो है इसके स्थायी सदस्य में क्या बाधा बने हुए हैं। इसके बाद दूसरा विपक्ष में तर्क देखिए, भारत के स्थायी सदस्य को लेकर चीन द्वारा वीटो समर्थन न देना। अब देखिए भारत के स्थायी सदस्यता के प्रस्ताव को बाकी के जो चार देश है पी फाइव के, वो तो मान लेते हैं, लेकिन चीन जो है ये इसका समर्थन नहीं करता है भारत की स्थायी सदस्यता को लेकर। क्यों नहीं करता? क्योंकि भारत और चीन के बीच जो है काफ़ी समय से जो है लंबे समय से क्या रहा है, विवाद चलता रहा है, चाहे बॉर्डर को लेकर चाहे और किसी राजनीतिक मामले को लेकर विवाद चलता रहा है। तो इसीलिए चीन जो है वीटो समर्थन नहीं देता है भारत को। तो ये भी जो है भारत की स्थायी सदस्यता में एक बड़ी रुकावट है। ओके, इसके बाद देखिए तीसरा जो है क्या रुकावट है इसकी स्थायी सदस्यता में, भारत को स्थायी सदस्य बनाने में बनाने से ब्राज़ील, जर्मनी, जापान, दक्षिण अफ्रीका भी दावेदार दावेदारी करेंगे। देखिए अगर भारत को स्थायी सदस्य सुरक्षा परिषद का दे दिया जाता है तो क्या होगा, बाकी और भी कई देश हैं, बड़े देश हैं जो शक्तिशाली देश हैं, जैसे ब्राज़ील, जर्मनी, जापान, दक्षिण अफ्रीका, ये भी फिर दावेदारी करेंगे स्थायी सदस्यता को लेकर। तो इतने सारे देशों को स्थायी सदस्य सदस्यता नहीं देना चाहते हैं, तो इसलिए क्या है, भारत को भी नहीं मिल पाता है। तो ये क्या था, विपक्ष में तर्क तर्क था कि भारत को स्थायी सदस्य अब तक क्यों नहीं मिल पाया विशेषताएं होने के बावजूद भी। ओके, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इन पॉइंट्स को अच्छे से आप याद कर लें। अब अगला टॉपिक आता है हमारा अमेरिकी वर्चस्व और संयुक्त राष्ट्र संघ पर, कि संयुक्त राष्ट्र संघ जो है अमेरिकी वर्चस्व को क्यों नहीं रोक पाया। देखिए इसका उदाहरण जो है, अमेरिका जो है कई बार जो है संयुक्त राष्ट्र संघ के जो निर्णयों का है अवहेलना किया है। जैसे एग्जाम्पल के लिए आप देख सकते हैं ऑपरेशन एंड्यूरिंग फ्रीडम के तहत इसने जो है अफगानिस्तान के अलकायदा पर आक्रमण कर दिया था संयुक्त राष्ट्र संघ के मना करने पर भी। इसके बाद दूसरा एग्जाम्पल जो है ऑपरेशन इराकी फ्रीडम के तहत इसने जो है इराक पर जो है उसके संसाधनों पर कब्जा करने के लिए भी हमला किया था। तो ये सब जो है इसके मनमानी के कारण है और ये जो है संयुक्त राष्ट्र संघ के जो है अवहेलना किया है, हमेशा उसकी बातों को नहीं माना है। तो देखिए संयुक्त राष्ट्र संघ जो है इसके वर्चस्व को कैसे नहीं रोक पाया है और अमेरिका का दबदबा हमेशा क्यों बना रहता है संयुक्त राष्ट्र संघ पर। तो देखिए पहला जो है संयुक्त राष्ट्र संघ को वित्तीय योगदान देने वाला अमेरिका सबसे बड़ा देश है। सबसे पहली बात तो ये कि अमेरिका जो है सबसे ज़्यादा वित्तीय, मतलब सबसे ज़्यादा जो आर्थिक सहायता संयुक्त राष्ट्र संघ को देने वाला जो देश है वो अमेरिका ही है। ओके, उसके बाद देखिए UNO का मुख्यालय जो है अमेरिका के भू क्षेत्र में स्थित है। अब UNO का जो हेड क्वार्टर है, संयुक्त राष्ट्र संघ का हेड क्वार्टर जो है वो कहाँ है, अमेरिका में ही है, न्यूयॉर्क शहर में। ठीक है, तो इसलिए जो है इसका दबदबा हमेशा बना रहता है संयुक्त राष्ट्र संघ पर। संयुक्त राष्ट्र संघ जो है इसके खिलाफ कुछ कर नहीं पाता है। इसके बाद देखिए UNO में अधिकतर कर्मचारी अमेरिका के हैं। UNO में जो अधिकतर जो कर्मचारी काम कर रहे हैं वो अमेरिका के ही हैं वहाँ पर। ओके, इसके बाद अगला पॉइंट है, कोई प्रस्ताव अपने या साथी राष्ट्रों के हितों के अनुकूल ना होने पर अपने वीटो पावर से क्या कर सकता है, अमेरिका उस प्रस्ताव को रोक सकता है। तो कोई भी प्रस्ताव अगर संयुक्त राष्ट्र संघ लाता है और वो प्रस्ताव अमेरिका के अनुकूल नहीं है या अमेरिका के साथी राष्ट्रों के अनुकूल नहीं है, तो अमेरिका जो है वीटो पावर उस पर लगा सकता है और उस प्रस्ताव को रोक सकता है। ओके, तो इन सब के कारण क्या होता है, अमेरिका का जो है दबदबा देखने को मिलता है किस पर, UNO पर। UNO जो है इसके खिलाफ कोई निर्णय नहीं ले पाता है। ओके, अब अगला देखिए, मानवाधिकारियों की रक्षा में सक्रिय जो है कुछ स्वयंसेवी संगठन है। तो इसको देखिए आप, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एक एक दो दो नंबर में पूछे जाते हैं ये। तो मानवाधिकार देखिए कौन कौन से हैं स्वयंसेवी संगठन। पहला है एमनेस्टी इंटरनेशनल। तो एमनेस्टी इंटरनेशनल पर एक या दो नंबर में क्वेश्चन बन जाता है, तो इसको आप अच्छे से याद करें। तो ये है क्या, देखिए यह मानवाधिकार से संबंधित रिपोर्ट तैयार और प्रकाशित करता है। मानवाधिकारों, मानव मानव को जो अधिकार मिले हुए हैं उन अधिकारों से संबंधित क्या करता है, ये रिपोर्ट तैयार करता है और उन्हें प्रकाशित करने का काम करता है। तो ये इसका ये पहला कार्य है एमनेस्टी इंटरनेशनल का। ये क्या है, एक स्वयंसेवी संगठन है और इसका पहला कार्य ये हो गया। इसका दूसरा कार्य है, यह पूरे विश्व में मानवाधिकार की रक्षा के लिए अभियान चलाता है। अब मानवाधिकार की रक्षा के लिए दूसरा, दूसरा जो कार्य क्या करता है, ये मानवाधिकार के लिए अभियान चलाता है पूरे विश्व भर में। ओके, तो ये था एमनेस्टी इंटरनेशनल, जो एक क्या है, मानवाधिकार से संबंधित स्वयंसेवी संगठन है। इसके बाद दूसरा जो मानवाधिकार से संबंधित स्वयंसेवी संगठन आता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वो है ह्यूमन राइट्स वॉच। ओके, तो पूछ लिया जाता है कि ह्यूमन राइट्स वॉच क्या है, इसके कार्य क्या है। तो ह्यूमन राइट्स वॉच देखिए क्या है, मानवाधिकार से संबंधित स्वयंसेवी संगठन है एक, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय इंटर जो है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, विश्व स्तर पर क्या करता है, मानवाधिकार से संबंधित कार्य करता है। तो पहला कार्य देखिए, यह मानवाधिकारों की वकालत और उनसे संबंधित अनुसंधान करने वाला एक अंतर्राष्ट्रीय स्वयंसेवी संगठन है। ओके, इसके बाद देखिए, यह अमेरिका का सबसे बड़ा अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार संगठन है। अगर पूछ लिया जाए कि अमेरिका का सबसे बड़ा मानवाधिकार संबंधित स्वयंसेवी संगठन कौन सा है, तो आपको लिखना है ह्यूमन राइट वॉच। ओके, इसका अगला काम देखिए, यह दुनिया भर के मीडिया का ध्यान मानवाधिकारों के उल्लंघन की ओर खींचता है। दुनिया भर के जो मीडिया है उसका ध्यान किधर खींचता है, मानवाधिकारों का उल्लंघन अगर कहीं भी होता है तो उस तरफ जो है मीडिया का ध्यान खींचता है। इसने बारूदी सुरंगों पर रोक लगाने के लिए, बाल सैनिकों का प्रयोग रो, रोकने के लिए और अंतर्राष्ट्रीय दंड न्यायालय स्थापित करने के लिए अभियान चलाने में मदद की है। अब इसने देखिए, जो बच्चों को जो सैनिकों में क्या किया जाता था, भर्ती किया जाता था, या फिर सुरंगों पर रोक लगा, बारूदी सुरंग जो थे उन पर रोक लगाने के लिए भी इसने अभियान चलाए हैं और अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय स्थापित करने के लिए भी क्या किया है, इसने अभियान चलाए हैं। तो इसका जो है मानवाधिकार में महत्वपूर्ण योगदान रहा है। ओके, अब अगला आता है हमारा आई ए आई ए ई ए, छोटा सा टॉपिक है, छोटा सा एक मतलब आणविक जो है संगठन है, अंतर्राष्ट्रीय आणविक ऊर्जा एजेंसी। तो इसके बारे में देखिए, इस संगठन की स्थापना कब हुई थी, उन्नीस सौ सत्तावन में इसकी स्थापना हुई थी। ये एक नंबर में पूछा गया था दो हज़ार अठारह, सत्रह अठारह पे के एग्ज़ाम में, तो इसीलिए इसको भी लिख दिया मैंने। आणविक से संबंधित है ये, उन्नीस सौ सत्तावन में हुई थी इसकी स्थापना। और इसका काम देखिए क्या है, यह संगठन परमाणविक ऊर्जा के शांतिपूर्ण उपयोग को बढ़ावा देने और सैन्य उद्देश्यों में इसके प्रयोग को रोकने की कोशिश करता है। तो इसकी स्थापना क्यों की गई थी, ताकि जो है परमाणविक ऊर्जा जो है, जो परमाणु बम है उसका कम प्रयोग किया जा, कम प्रयोग किया जाए और जो युद्ध होते हैं उनमें इसकी इसकी जो है रोक लगाई जाए। ठीक है, तो जो निशस्त्रीकरण से संबंधित एक ये क्या था, एक संगठन था। ओके, अब अगला देखिए यूएनईपी है। यूएनईपी जो है पर्यावरण से संबंधित है। यूएनईपी का फुल फॉर्म क्या है? यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम, संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम। तो इस संगठन की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ बहत्तर में हुई थी। इसका उद्देश्य क्या है? पहला उद्देश्य देखिए, पर्यावरण से जुड़ी समस्याओं का क्या करता है ये? सम्मेलन कराता है। ओके, उसके बाद दूसरा देखिए, पर्यावरण के विषय पर क्या करता है? अध्ययन को बढ़ावा दे, देना इसका जो है दूसरा कार्य है। तो ये था यूएनईपी का, यूएनईपी के कार्य। इनके फुल फॉर्म में, फुल फॉर्म जो है यूएनईपी, इन सब के पूछे जाते हैं एक एक नंबर में। तो फुल फॉर्म अगर किसी का भी हो चैप्टर में तो उनको आप याद कर लें, चाहे वो UNO का हो, चाहे यूएनईपी का हो, ठीक है, चाहे यूनेस्को का हो, या फिर यूनाइटेड नेशंस के जो और भी की, की एजेंसीज हैं उनके हों, तो उनके फुल फॉर्म आप याद कर लें, एक एक नंबर में पूछे जाते हैं वो सब। ओके, तो आज हमारा था जो सुरक्षा परिषद पर ये वीडियो है हमारा, और ये ये वीडियो आपको कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, और अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, क्योंकि इस चैनल पे आपको क्वेश्चन पेपर और फिर नोट्स भी सभी चैप्टर्स के मिलेंगे, और इसी तरह आसान शब्दों में आपको वीडियोस मिलते रहेंगे। ओके दोस्तों।